इस वीडियो में देखेंगे सिटेट 2022 इन भेरांड में इस्टडी जूम खेती क्या है पहले हम थियोरी को पढ़ेंगे उसके बाद को लगाएंगे चलिए क्लास को सुरू करें जूम क्रिसी भारत की पूर्वतर पहाड़ियों में आदिम जातियों द्वारा की जाने वाली ए एक आदिम प्रकार की क्रिसी हैं जिसमें पहले विरिक्षों तदा वनस्पतियों को काट कर उन्हें जला दिया जाता है और साप की गई भूमी को पुराने उपकर्णों लकड़ी के हालों आदि से जुताई करके फिर बीज को बो दिया जाता है अब इस महत्तविन रहती है तो इस भूमी पर खेती की जाती है इसके पास चाथ इस भूमी को छोड़ दिया जाता है जिस पर पुना पेड़ पोदे उग जाते हैं यह अभी आपको थियोरी पढ़ा रहे है उसके बाद फिर हम कोस्चन आंसर करेंगे अब अन्यतर जंगली भूमी को साप करके क्रिसी के लिए नई भूमी प्रात की जाती है और उस पर भी कुछी वर्ष तक खेती की जाती है इस परकार यह अस्थांतरन CERCLA कोड़ क Ins time से जिसमें मुख्य फसल चावल के रूप में कहा गया तो यहां से आपसे question को पुछा जाएगा जूम खेती एक ही खेती में अलग अलगतर के बीजबोए जाते हैं जो इसमें सब्जियां मेर्ची हैं और मुख्य फसल आपका चावल को गया जाता है जूम खेती के कारण छेत्र के बाहुल बहुमूल प्राकृतिक संसाधनों का नुकसान हुआ है और इस आगपरती खेती के नाम से भी जाना जाता है यहां से भी आपको दोस्तों question को पुछा जा सकता है लेकिन आपको question भी कराएंगे घावराईएगा नहीं वन मुमी की सफाई की जाती है और रात को मिटी मिला दिया जाता है और क्या कर यह बड़े पैमाने पर भारत के उत्तर पुर्वी छेत्रें पर चली थें जिसमें अस्वमनीपूर मुजरोम नागालन आदिसामिल है या एक परकार की और अस्थाई खेती है जो मुख्यता उ जूम फार्मिंग क्या होता है और कोश्चन कैसे पूछा जाता है तो कोश्चन आपके सामने दोस्तों आगया है आप देख रहें कि जूम खेती मुख्यता होती है क्या होती है उसन कटी बंदी वन परदेश है वर्षा वनो में मरुअस्थल में या ठंडी जगवने यानि आपको बताना है कि जूम खेती मुख्यता होती है कहां होती है इसके बारे में आपको बताना है तो आप थियोरी में पढ़े तो आंसर आपका क्या होगा तो आपका सही आंसर आपका होगा उसन कटी बंदी वन परदेशों में की जाती है चलते हैं कोश्चन नमर नेस्ट प उत्तर पस्चिमी चेत्र में या दक्चिन पुरीवी चेत्र में यह चार ओप्षन हैं तो आपका कौन सा होगा उत्तर पूरीवी चेत्र इस राइट आंसर चलते हैं question पुरीवी चेत्र पाइट को खाली चोड़ दिया जाता है इसमें कुछ भी नहीं उगाया जाता है इस भूमी में बांस या अनिकहर पतवार जो भी कुछ उगाता है उन्हें उखडा नहीं जाता है काटकर जला दिया जाता है और यह राग भूमी को उर्वरक बनाती है जब जब भूमी खेत के लिए तयार हो जाती है, तब उसे हलका सा खोदा जाता है, और भूमी को जोता नहीं जाता है, उस पर क्या क्या जाता है, बीज को छुलक दिया जाता है, ये आप पढ़े, अब इससे हम आंसर को देखेंगे, कि आंसर इसका क्या होगा, उस कहानी को पढ़ उमीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि इसका अंसर क्या होगा तो correct answer आपका क्या होना चाहिए जूमखेती is right answer चलते हैं दोस्तों next question पर next question को दोस्ते देख रहे हैं आपके पर question आगया है कि एक ही फसल को बार बार उगाने और बहुत अधिक रसायने का उप्योग करने से मिठी हो जाती है क्या हो जाता है उपजाव हो जाता है बंजर हो जाता है या एक वीशेस परकार की फसल की उप्योगी है या सीचाई के बंजर हो जाता है क्योंकि शुम किरिसी की मानने है तो आप को बताना है है और इसाम दोस्तों देखने आपके पास question कौन सा है कि मिजोरह में पर चले जूम खेती के बारे में निम्रकित कतनों का अध्यन किजिए आपके पास जो कतन अभी देंगे उस कतन को देखेंगे कि उसका answer क्या होगा चलिए कतन को हम देखते हैं तो ये रहा आपका option देखें दोस्तों कि आपके पास option क्या है एक फसल काटने के बाद कुछ वर्षों के लिए भूमी खाली रख जाती है और बी में उस भूमी पर उगने वाले बांस या खर पतवार को काट कर जला दिया जाता है बीज बोने से पहले भूमी को गहरी जुता कि जाती है और एक खेत में तीन या चार वीविन प्रकार की फसलें उगाई जाती है और इनमर में रसायन और वरकों और कितना स्कों की आवसकता के अनुसार उप्योग किया जाता है यह चार option को आप देखे दोस्तों आप आपको सही option बताना है कि क्या क्या हो सकता है वीड तथा D और फोर्म है C D तथा E तो सही option बताएंगे कि आपका answer क्या होगा उमीद है आप अच्छी तरह से वीडियो को रोक कर आप answer का गेस कर लिए होगे तो दोस्तों correct answer आपका क्या होगा तो correct answer होगा A B D is right answer चलते हैं दोस्तों next question पर next question को दोस्तों देख रहे हैं आपकी पास question आगे कि एक जूम खेती के अंतरगत जारकन के किसान द्वारा अपनाये जाने वाले तरीकों के संबंद के नीचे कुछ कथन दिये गए हैं इस पर आप विचार कीजिए तो option क्या कार है देख लिजिए कि एक फसल के काटने के लि कि तयार हो जाती है तो बीज बोने से पहले उसे गहराई तक जोता जाता है तो इस option को आप दोस्तों देखें इसी से फिर आपको option को चुनना होगा कि कौन सा option होगा कि जूम खेती के अंतरगत धारकन के किसान द्वारा आपनाये जाने वाले तरीके के संबंद में दिया ज और चौथा option आपके पास है A और C तो बताएंगे कि सही answer क्या होगा वीडियो को रोकें और answer गैस करें उमीद है आप अच्छी तरह से answer दे दिया होंगे तो correct answer आपका होगा option number 4 is right A और C चलते है question number next पर next question दोस्तों आपके पास question आगया है देख लिजी अच्छी तरह से जूम खेती की मुख फसने कौन सी है चावल गेहू बाजरा काजू तो बताएंगे सही answer क्या होगा जल्दी से question को guess करें उमीद है आप अच्छी तरह से answer भी guess कर ले होगे तो correct answer आपका होगा चावल इस right answer चलते है question next पर next question देख रहें दोस्तों आपके पास question भी आ गया है जूम खेती रूप है और अस्थाई खेती का काट एवंग दगद खेती का या केवल एक है या option नमर फोर है एक वा दोनों तो सही option को बताएं सही option क्या होगा तो वीडियो को रोकर answer बताएंगे तो उमीद है आप answer भी बता दिया होगे correct answer आपका होगा एक हुआ दो जैनि option number one और option number two is right answer ने इस question को दोस्तों देख रहे हैं आपके पास question भी आ गया है कि जूम खेती में खर पत्वार को क्या किया जाता है आपके पास option है उखाड़ देते हैं लेकिन जलाते नहीं है ना तो उखाड़ना है ना ही जलाते हैं बिना उखाड़े जला देते हैं या प्रजक्त में देते हैं यह आपका right answer होगा चलते हैं दोस्तों next question पर दोस्तों next question हम लेके आएंगे seated 2022 बालवी कास और 66 सोसलाइजेशन से top 15 mc की question लेके आएंगे तो next class को देखना ना भूलें आपसे request है अगर आप हमारे चैनल पर ना है तो अभी subscribe कर लिजे और bell icon की notification को on कर दिजे मिलते हैं next class में thank you